दोस्तों आज हम बात करेंगे UAE vs Afghanistan के बीच में जो थर्ड टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की ड्रीम इलेवन टीम की। साथ ही मैं आपको एक कमाल के फैंटेसी ऐप के बारे में भी बताने वाला हूं, जहां से आप अपने सारे लॉसेस कवर कर लोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैच वेन्यू की बात करें तो ये मैच भी शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में ही खेला जाएगा, जहां पे फर्स्ट और सेकंड मैच खेला गया था। पिच रिपोर्ट की बात करें दोस्तों, ये जो पिच रहती है बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी रहती है, स्पेशली फर्स्ट इनिंग में। आपने देखा होगा फर्स्ट मैच में 203 रन बने थे और सेकंड मैच में भी एक सौ छियासठ रन बने थे और ये रन UAE की टीम ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए बनाए थे और इस मैच को UAE की टीम ने जीता था। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो थोड़ी हेल्प मिलती है वो पेसर्स को मिलती है, स्पेशली सेकंड इनिंग में जब वो बॉलिंग करते हैं तो वहाँ पे उनको थोड़ी हेल्प मिलती है। चलिए ग्राउंड रिकॉर्ड्स क्या कहते हैं वो भी देख लेते हैं एक बार। दोस्तों इस ग्राउंड पे टोटल जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले गए वो 33 खेले गए हैं, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने 18 मैच जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 14 मैच जीते हैं, साथ में एक मैच यहाँ पे टाई रहा है। इसके अलावा ये यहाँ का स्कोरिंग पैटर्न है, आप यहाँ पे देख सकते हो 150 से कम का स्कोर यहाँ पे 17 बार बना है, साथ में 190 से ज़्यादा का स्कोर यहाँ पे 4 बार बना है। यहाँ का जो एवरेज स्कोर है फर्स्ट इनिंग का वो एक सौ इक्यावन रन का, हाईएस्ट स्कोर अफगानिस्तान ने किया है 215 रन 6 विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो वो हांगकांग का है 38 रन 10 विकेट के नुकसान पर। दोस्तों अगर दोनों ही टीमों के लास्ट के 10 मैचेस का परफॉर्मेंस देखें तो UAE का देखें तो लास्ट के 10 मैचेस में से 60% मैच जीते यानी कि 6 मैच जीते। इसके अलावा एवरेज स्कोर इनका यहाँ पे 146 करा है, साथ में हाईएस्ट स्कोर इन्होंने 176 किया है और लोएस्ट स्कोर इनका 94 करा है। वहीं अफगानिस्तान की बात करें तो लास्ट के 10 मैचेस में से इन्होंने भी अपने 6 मैच जीते, एवरेज इनका एक सौ सैंतीस का रहा है एवरेज स्कोर, साथ में हाईएस्ट स्कोर इन्होंने 203 रन किया था फर्स्ट मैच में, साथ में लोएस्ट स्कोर इनका 98 रन का है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ देखते हैं इस ग्राउंड पे कौन सी टीम अच्छा परफॉर्मेंस करती है। तो UAE ने इस ग्राउंड पे ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, केवल 2 ही मैच खेले जिसमें से एक मैच जीता है। इसके अलावा एवरेज स्कोर इनका 148 का रहा, हाईएस्ट इन्होंने 166 किया और लोएस्ट स्कोर इनका 131 का है। साथ में अफगानिस्तान ने इस ग्राउंड पे 10 मैचेस खेले जिसमें से दोस्तों 60% मैच जीते यानी कि 6 मैच जीते। इसके अलावा एवरेज स्कोर इनका 148 का, हाईएस्ट इन्होंने 203 किया और लोएस्ट स्कोर इनका 98 रन का है। दोस्तों अगर दोनों ही टीमों की रीसेंट फॉर्म की बात करते हैं तो UAE ने अपने लास्ट के 5 मैचेस में से 3 मैच जीते हैं, 2 हारे हैं। वहीं अफगानिस्तान की बात करें तो इन्होंने भी अपने लास्ट के 5 मैचेस में से 3 मैच जीते हैं और 2 इन्होंने हारे हैं। साथ में दोस्तों अगर हेड टू हेड मैचेस की बात कर लें तो दोनों ही टीमों ने आपस में अभी तक 11 मैचेस खेले, जिसमें से यूएई की टीम ने तीन मैच जीते और गाइस यहाँ पे अफगानिस्तान की टीम ने आठ मैच जीते हैं। और ये दोनों ही टीमों के हेड टू हेड मैचेस का परफॉर्मेंस है, जैसे कि लास्ट वाला मैच यूएई ने विन किया था तो आप यहाँ पे स्कोर देख सकते हो। उसके अलावा सेकंड लास्ट मैच यहाँ पे आप देखोगे तो अफगानिस्तान ने विन किया था। और दोस्तों इस मैच को आप देखोगे तो काफ़ी क्लोज मैच देखने को मिला था, केवल छः विकेट से यहाँ पे अफगानिस्तान ने इस मैच को जीता था। यहाँ पे यूएई की टीम ने एक रन किए थे, वहीं जवाब में गाइस उन्नीस ओवर में यहाँ पे अफगानिस्तान की टीम ने एक सौ छियासठ रन कर दिए थे। दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन में बात करें तो आपके पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है, गुरबाज, अरविंद और सूरी की। तीनों की बात कर ले तो गुरबाज लास्ट मैच पे अच्छी बैटिंग कर रहे थे, पर दोस्तों 21 रन बना के आउट हो गए थे। लेकिन दोस्तों फर्स्ट मैच में अच्छी बैटिंग करी थी, हंड्रेड रन इन्होंने किए थे। और आपको ये भी ध्यान रखना है, सामने वाली टीम यूएई है, तो इस मैच में मुझे लगता है ये हमको कुछ अच्छा स्कोर बना के दे सकते हैं और कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक बन सकते हैं। इसके अलावा अरविंद की बात करें तो लास्ट मैच इनका भी कुछ खास नहीं किया, केवल दो ही रन बना पाए थे, पर फर्स्ट मैच में सत्तर रन की एक बेहतरीन इनिंग खेली थी और ये आपको तीसरे नंबर पर बैटिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं दोस्तों सूरी की बात करें तो लास्ट मैच केवल ग्यारह रन किए हैं और ये आपको पांचवें नंबर पर बैटिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। उतनी अच्छी पिक साबित नहीं होंगी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में। तो यहाँ से मैं गुरबाज को पिक करने वाला हूँ, चाहे आप ट्राई करना चाहते हो तो यहाँ से अरविंद को भी अपनी टीम में ले सकते हैं स्मॉल लीग में। चलिए अब बात करते हैं बैटिंग की। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं जदरान को पिक करने वाला हूँ। जदरान का लास्ट मैच कुछ खास नहीं गया, केवल चार ही रन बना पाए थे, लेकिन फर्स्ट मैच में उनसठ रन की एक बेहतरीन इनिंग खेली थी। फिर मैं यहाँ से वसीम को पिक करने वाला हूँ, इनके पास दोस्तों एक्सपीरियंस है। जी हाँ दोस्तों, लास्ट मैच में भी आपने देखा होगा 53 रन की बेहतरीन इनिंग खेली थी। इनके बाद मैं यहाँ से जजई को पिक करूंगा। जजई ने लास्ट मैच छत्तीस रन की एक बेहतरीन इनिंग खेली थी। और दोस्तों यहाँ से मैं आर्यन को पिक करने वाला हूँ। दोस्तों आर्यन ने काफ़ी प्रभावित किया सभी को, लास्ट मैच में क्या ताबड़तोड़ इनिंग खेली थी, तिरसठ रन की और नॉट आउट रहे थे और यूएई विन करके गई थी उस मैच को। चलिए ऑप्शंस की तरफ एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो सबसे पहले आपके पास जो है बासिल हामिद की ऑप्शन है, इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, पर लास्ट मैच इनका भी कुछ खास नहीं गया, पाँच रन किए थे, साथ में बॉलिंग में भी एक ओवर की गेंदबाजी करी थी, विकेट नहीं मिला था। आप ट्राई करना चाहते हो नजबुल्ला जदरान के साथ जा सकते हो। इनकी बात कर लें तो लास्ट मैच में केवल बारह रन ही बना पाए थे और ये आपको चौथे नंबर पर बैटिंग करते नजर आने वाले हैं और बाकी कोई खास ऑप्शन यहाँ पे आपके पास नहीं है अवेलेबल। चलिए बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नबी को पिक करूंगा। लास्ट में काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे, एंड तक गए थे, 47 रन किए थे, साथ में दोस्तों एक विकेट भी निकाला था। जी हाँ दोस्तों, ये भी आपके लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक बन जाते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे अजमतुल्ला को पिक करूंगा। लास्ट मैच में काफ़ी ज़्यादा नीचे बैटिंग करने के लिए आए थे, केवल एक ही रन बना पाए थे, पर बॉलिंग में इन्होंने दो विकेटें निकाले थे।
फिर गाइस बात कर लें तो मैं यहाँ से पिक करने वाला हूँ नासिर को। इनकी बात करें लास्ट मैच में क्या खतरनाक गेंदबाजी करी, लगातार तीन विकेटें निकाले थे। जी हाँ दोस्तों, ये तीनों विकेटें इन्होंने निकाले थे शुरू के। इसके अलावा इस मैच में दोस्तों सेकंड मैच में टोटल चार विकेटें इन्होंने निकाले थे। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों ऑप्शंस की बात कर लें तो यहाँ पे आपके पास केवल एक ही ऑप्शन है अफजल खान की। इनकी बात करें लास्ट मैच में इनको विकेट नहीं मिला था और बैटिंग में भी केवल एक ही रन बना पाए थे। चलिए बॉलिंग में चलते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फरूकी को पिक करने वाला हूँ। लास्ट मैच परफॉर्मेंस की बात करें तो एक विकेट इनको मिला था। इनके बाद मैं यहाँ से जावेद उल्लाह को पिक करूँगा। गाइस लास्ट मैच क्या खतरनाक गेंदबाजी करी थी, चार विकेट इन्होंने निकाले थे। फिर गाइस मैं यहाँ से ख्वाइस अहमद को पिक करने वाला हूँ। इनकी बात करें लास्ट मैंने अच्छी गेंदबाजी करी थी, दो विकेटें निकाले थे, साथ में अट्ठारह रन भी इन्होंने बनाए थे। चलिए ऑप्शंस की तरफ नज़र डाल लेते हैं तो नवीन उल हक के साथ जा सकते हो, पर लास्ट मैच में इनको विकेट नहीं मिला था। साथ में नूर अहमद को ट्राई करना चाहते हो तो इनके साथ जा सकते हो। इनकी बात करें तो इन्हें भी लास्ट मैच में कोई भी विकेट नहीं मिला था। ज़िंदगी को ट्राई कर सकते हो, ये एक आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन रह सकते हैं। लास्ट मैच परफॉर्मेंस की बात करें तो एक विकेट इन्होंने भी निकाला था। दोस्तों एक ऑप्शन आपके पास आकिफ उल्लाह की है। इनकी बात करें लास्ट में तेरह रन किए थे, साथ में एक विकेट भी इनको मिला था, तो इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। चलिए कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं। सबसे पहले आपको यही सजेस्ट करूंगा कैप्टन और वाइस कैप्टन आप अपनी इच्छा अनुसार ही बनाइएगा। दोस्तों कैप्टन मैं यहाँ पे गुरबाज को बनाने वाला हूँ और वाइस कैप्टनसी मैं यहाँ पे अजमतुल्लाह को देने वाला हूँ। ऑप्शंस की तरफ नज़र डाल लेते हैं तो ऑप्शन आपके पास यहाँ पे one of the best option आपके पास यहाँ पे मोहम्मद नबी की है, इनको ट्राई कर सकते हो, साथ में जजई के साथ जा सकते हो। ये दोनों आप कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई कर सकते हो। दोस्तों इस ऐप का नाम बूम इलेवन है। ऐप का लिंक और रेफरल कोड मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। साथ में रेफरल कोड का यूज़ करोगे तो आपको यहाँ पे तीन सौ रुपये का बोनस मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे बिग बैश लीग के सभी मैचेस में आपको फ्री गिव अवे मिलता है, जिसको आप बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। साथ में इंटरनेशनल मैचेस में भी आपको यहाँ पे फ्री गिव अवे मिल जाता है। और यहाँ पे दोस्तों इंस्टेंट विड्रॉल आपको मिलता है, जैसे ही विड्रॉल लगाओगे तुरंत पैसा आपके अकाउंट में आ जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको एक मिनट एक्स्ट्रा मिलता है टीम एडिट करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पे आपको जीएसटी और टीडीएस भी पे नहीं करना पड़ता, वो कंपनी खुद यहाँ पे पे करती है आपका। काफ़ी अच्छा ऐप है, एक बार आप ट्राई करके देखिए, आपको काफ़ी पसंद आएगा। दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, तो यहाँ पे जरूर से जुड़ जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.